आप सभी से बात करके ये पता चलता है कि हमारे देश की टौई इंडूस्टी में कितनी बड़ी ताकत छिपी हुई है इस ताकत को बढ़ाना, इसकी पहचान बढ़ाना, आत्म निर्भरत भारत अभियान का बहुत बड़ा हिस्सा है ये हम सभी के लिए आनन की बात है, कि आज हम देश के पहले टौई फैर की शुरुवात का हिस्सा बन रहे हैं टौई फैर के इस कारकम में मेरे साथ जूड रहे, केमिनेट के मेरे सभी साथ ही टौई इंडूस्ट्री से जुड़े सभी प्रतिजदीगर्ण, सभी कारिगर भाई बहन, पैरेंट्स, टीचर्स और प्यारे बच्चों ये पहला टौई फैर केवल एक व्यापारिक या आर्थिक कारकम भर नहीं है ये कारकम देश की सद्यों पुरानी, खेल और उल्लास की संस्कृति को मजबूत करने की कड़ी है मुझे बताया गया है, इस कारकम की प्रदर्शनी में, कारीगरों और स्कूलों से लेकर बहु राष्ट्रिय कमपनियां तक, तीस राज्यों और केंदर सासित प्रदेशों से एक हजार से अधिक एक्जिबिटर्स हिस्सा ले रहे हैं आप सभी के लिए एक ऐसा मंच होने जा रहा है जहां आप खिलोनों के डिजाइन, इनोवेशन, टेकनलोजी से लेकर मार्केटिंग, पैकेजिंग तक चर्चा परिचर्चा भी करेंगे और अपने अनुभव साजहा भी करेंगे टॉइ फैर दोहजार इकीस में आपके पास भारत में ओनलाइन गेमिंग उद्योग और इस्पोर्ट उद्योग के इको सिस्टिम के बारे में जानने का आउसर होगा मुझे ये देखकर भी अच्छा लगा कि यहाँ पर बच्चों के लिए धेरों गतिविधियां भी रखी गई है मैं तोगए फैर के इस आयोजन में अपनी भूमी का निभाने वाले सभी साथियों को हार्दिक बढ़ाई देता हूँ साथियों खिलोनों के साथ भारत का रचनात्म ग्रिस्ता क्रियेटिव रिलेशन उतना ही पुराना है जितना इस भूभा का इतियास है सिंदू गाटी सभ्यता मोहन जयदारो और हरप्य के दोर के खिलोनों पर पूरी दुनिया ने रिसस की है प्राचिन कान में दुनिया के यात्री जब भारत आते थे वो भारत में खेलों को सिखते भी थे और अपने साथ खेल लेकर भी जाते थे आज जो सत्रंज दुनिया में इतना लोग पुरिय हैं वो पहले चतुरंग या चादुरंगा के रुप में भारत में खेला जाता था आदुनिक लुडो तब पच्चीसी के रुप में खेला जाता था हमारे धर्म ग्रंतों में भी आप देखिए बाल राम के लिए अलग-अलग कितने ही खिलोना का वर्णन मिलता है गोकुल में गोपाल कृष्चन घर के बहार अपने मित्रों के साथ कंदुक यानि बॉल से खेलने जाते थे हमारे प्राचिन मंदिरों में भी खेलों के खिलोनों के शिल्प को उकेरा गया है खास करके तमिल नाडु में चिन्ने ही में अगर आप महां मंदिरों को मैं देखेंगे तो ऐसे कितने ही उधान देखने को मिलेंगे कि मंदिरों में भी अलग-अलग खेल अलग-अलग खिलोने वो सारी चीज़े वहां आज भी दिवारों पर दिखती है साथियों किसी भी संस्कृति में जब खेल और खिलोने आस्था के कैंदरों का हिस्सा बन जाएं तो इसका आर्थ है कि वो समाच खेलों के विज्ञान को गहराई से समझता था हमारे हाँ खिलोने ऐसे बनाये जाते थे जो बच्चों के चहु मुखी विकास में योगदान दे उनमें एनालिटिकल माइंड विक्सित करे आज भी भारतिय खिलोने आदुनिक फैंसी खिलोनों की तुल्ना में कहीं सरल और सस्ते होते हैं सामाजिक भावगोलिक परिवेश से जुड़े भी होते हैं साथियों रिस्क्यू रियूज रियूज और रिसाइकलिंग जिस तरह भारतिय जिवन सैली का हिस्सा रहे हैं वही हमारे खिलोनों में भी दिखता है ज्यादा तर भारतिय खिलोने प्राकृतिक और एको फ्रेंली चीजों से बनाते हैं उनमें इस्तिमाल होने वाले रंग भी प्राकृतिक और सुरक्षित होते हैं अभी हम वारानची के लोगों से बात कर रहे थे वारानची के लकडी के खिलोने और गुडिया को देखी है राजस्तान के मिट्टी के खिलोने देखी है ऐसे ही पुर्वी मेदिनिपूर की गलर गुडियां है, कच के कपड़ा डिंगला और डिंगली है, आंधर प्रदेश के इटी कोपक, बुम्मलू और बुधनी के लकडी के खिलोने हैं, करना तक जाएंगे तो वहां के चंद पटना खिलोने अभी जो हम से देख रहे थे, तेलंगा के निर्मल खिलोने, चित्रकूट के लकडी के खिलोने, धुबरी असम के टेराकोटा के खिलोने, ये साब खिलोने अपने आप में कितने डायवर्स हैं, कितनी अलग-अलग मानता है कि सभी खिलोने इको फ्रेंडली और क्रेटिव है, ये खिलोने देश के युवां मन को हमारे इतिहास और संस्कूरते से भी जोडते हैं, और सामाजिक, मानसिक विकास में भी सहायक होते हैं, इसलिए आज मैं देश के टॉय मैनुफेक्टरस से भी अपील करना चाह का आप ऐसे खिलोने बनाएं, जो एको लोजी और साइकोलोजी दोनों के लिए इन भी वैतर हो। क्या हम ये प्रयास कर सकते हैं, कि खिलोनों में कम से कम प्लास्टिक इस्थमाल करें, ऐसी चीजों का इस्तिमाल करें, जिने रिसाइकल कर सकते हैं। साथियों आज दुनिया में हर क्षेत्र में भारतिय द्रश्चिकों और भारतिय विचारों के बात हो रही है भारत के पास दुनिया को देने के लिए एक यूनिक परस्पेक्टिव भी है यह हमारी परंपराओं में, हमारे परिधानों में, हमारे खानपान में, हर जगह एक विविदताएं एक ताकत के रूप में नजर आती है इसी तरह भारतिय टॉइ इंडिस्ट्री भी इस यूनिक इंडियन परस्पेक्टिव को, भारतिय विचार बोत को प्रोच्षाइद कर सकती है हमारे यहां खिलों ने तो पीडियों की विरासत के तौर पर रखे और सहजे जाते रहे हैं दादी नानी के खिलों ने परिवार के तीसरी चौथी प्रीडि तक को दिये जाते थे यहां रोपर परिवार के लोग अपने खिलों निकालते थे और अपने पारमपारिक संग्र को एक दूसरे को दिखाते भी थे जब हमारे खिलों ने इसी इंडियन एस्ट्रेटिक से सजे होंगे तो इंडियन थौट्स भारतियता की भावना भी बच्चों के अंदर और मजबूती से विक्सित होगी उसमें इस मिटी की महक होगी प्यारे बच्चों और साथ्यों गुरुदेव रविंदना टेगोर नहीं है अपने कभीता में कहा है कि वेन आई ब्रिंग तो यू कलर्ट तौइज माइचाईल आइचाईड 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 टिन्स वेन आई गिव कलर्ट तौइज तो यू माइचाईड यानि एक खिलोना बच्चों को खुश्यों की अनंत दुनिया में ले जाता है खिलोना का एक एक रंग बच्चों के जीवन में कितने ही रंग बिखेरता है आज यहाँ इतने खिलोनों को देखकर यहाँ उपस्तित बच्चे जैसा महसूस कर रहे हैं वही अनुभव हम समने भी अपने बच्च्पन की यादों में संजो कर रखा है कागज के हवाई जहाच, लट्टू, कंचे, पतंग, सीटियां, जूले, कागज के घूने वाले पंखे, गुड्डे वर गुड्यां ऐसे कितने ही खिलों ने हर बच्चपन के साथी रहे हैं साइंस के कितने ही सिधांत, कितनी ही बाते, जैसे की रोटेशन, ऑसिलेशन, प्रेशर, फिक्षन यह सब हम खिलोनों से खेलते हुए, उन्हें बनाते हुए, खुद बखुद सिख जाते थे भारत के खेल और खेलोनों की यह खुबी रही है, कि उनमें ग्यान होता है, विज्ञान भी होता है मनोरंजन होता है, और मनोविज्ञान भी होता है उधान के तौर पर लट्टू को ही ले लीजिए जब बच्चे लट्टू से खेल ना सिकते हैं तो लट्टू खेल-खेल में ही उन्हें ग्रेविटी और बैलेंस का पार्ट पड़ा जाता है वैसे ही गुलेल से खेलता बच्चा जाने अंजाने में पोटेंशल से काइनेटिक एनरजी के बारे में बेजिक सिखने लगता है पजल टोय से रणनितिक सोच और समस्या को सुलजाने की सोच विक्सित होती है इसी तरह नवजाद बच्चे भी जुन जुने और माजे घुमा घुमा कर सर्कुलर मूवमेंट को महसूस करने लगते हैं आगे जाकर इनी चीजों को जब उन्हें उनकी कख्षा में कितामों में पढ़ाय जाता है तो अपने खेल से उसे रिलेट कर पाते हैं प्रैक्टिकल एक्सपेर्स को समझ पाते हैं कीवल किताबी ज्यान से यह समझ नहीं समझ विक्सिती नहीं हो सकती है साथियों आप सबने भी देखा होगा कि रचनात्मक खिलोने कैसे बच्चों के सेंसिस को डवलप करते हैं उनकी कलपनाओं को पंख देते हैं अपने खिलोनों के इद्गिर्द बच्चे कैसे अपनी कलपनाओं का एक पूरा सौंसार बना लेते हैं जैसे कि आप किसी बच्चे को खिलोनों वाले बरतन दीजिए वो ऐसे वहवार करना लगेगा जैसे कि पूरे किचन की ववस्ता संबाल रहा है और पूरी परिवार को वही आज खाना खिलाने वाला है उन्हें आप जानवरों वाले खिलोने दीजिए तो अपने मन में पूरा जंगल बना देता है खुद भी आवाज निकालने लगता है जो भी ठीक लगे उसको लगता है कि ये शेर है तो ऐसी आवाज निकालता है उन्हें एक टेर्टोस्कोप दे दीजिए थोड़ी देर में देख दीजिए वो डॉक्टर बन जाएगा फैमिली डॉक्टर बन जाएगा और पूरे परिवार के सब की तब्यद जांचना शुरू कर देखता है जांच परतार गड़ा लग जाता है ऐसे ही केवल एक बॉल्ट से वो घर के भीतर पूरा फुटबल ग्राउंड बना लिते हैं रोकेट का खेलोना मिलते ही स्पेश मिशन पर निकल पड़ते हैं उनकी सपनों की सुडान की कोई सिवा नहीं होती कोई अंत नहीं होता है बस उन्हें एक छोटा छोटा सा ऐसा खिलोना चाहिए जो उनकी उत्सुकता को उनकी क्रियेटिविटी को जगा दे है अच्छे खिलोनों की ये खुबसृती होती है कि वो एजलेस और टाइमलेस होते हैं आप भी जब बच्चों के साथ खेलने लगते हैं तो इन खिलोनों के जरिये अपने बच्चपन में चले जाते हैं इसलिए मैं सभी माता पिता से ये अपिल करूँगा कि आप जिस तरह बच्चों के साथ पढ़ाई में इनवाल होते हैं वैसे ही उनके खेलों में भी शामिल हो ये ये नहीं कह रहां कि आप अपने घर का अपने आफिस का सब काम छोड़ दे और घंटों बच्चों के साथ खेलते ही रहें लेकिन आप उनके खेलों में शामिल तो हो ही सकते हैं आजकल परिवारों में प्ले टाइम की जगह स्क्रीन टाइम ने ले ली है लेकिन आपको खेल और खेलों की भुमिका को जरूर समझना चाहिए खेलों का जो वैज्ञानिक पक्ष हैं बच्चों के विकास में उनकी लर्निंग में खेलों की जो भुमिका है उसे पैरेंट्स को भी समझना चाहिए और टीचर्स को स्कूलों में भी उसे प्रयोक करना चाहिए इस दिशा में अब देश भी प्रभावी कदम उठा रहा है व्यवस्था में जरूरी परिवर्तन कर रहा है इसका एक उधारण हमारी नई राष्टिय सिख्षा निती भी है नई राष्टिय सिख्षा निती में प्ले आधारित और गतिविदी आधारित शिख्षा को बड़े पहमाने पर शामिल किया गया है एक ऐसी सिख्षा विवस्था है जिसमें बच्चों में पहलियों और खेलों के माध्यम से तार्कीक और रचरात्मक सोच बढ़े इस पर विशेश ध्यान दिया गया है साथियों खिलोनों के खेत्र में भारत के पास ट्रेडिशन भी है और टेक्नोलोजी भी है भारत के पास कंसेप भी है और कंपिटन्स भी है हम दुनिया को इको फ्रेंडी टॉइज की और वापस लेकर जा सकते हैं हमारे सौफ़एर एंजीनियर्स, कंपिटर गेम्स के जरिये भारत की कहानियों को भारत की जो मूल हुद मुल्य हैं उन कथाओं को दुनिया तक पहुँचा सकते हैं लेकिन इस सब के बावजूद सो बिलियन डॉलर के वैश्विक खिलोना बाजार में आज हमारी हिस्सेदारी बहुती कम है देश में 85 परसंट 85 प्रतीशत खिलोने बाहर से आते हैं विदोसों से मंगाये जाते हैं पिछले साथ दसकों में भारतिय कारीगरों की भारतिय विरासत की जो उपेक्षा हुई उसका परणाम ये हैं कि भारत के बाजार से लेकर परिवार तक में विदेशी खिलोने भर गए हैं और वो खिलोना सिर्फ नहीं आया है एक विचार प्रभा हमारे घर में गुजगाया है भारतिय बच्चे अपने देश के विरों हमारे नायकों से ज़्यादा बहार के स्टार्च के बारे में बात करने लगें इस बाढ़ ने ये बहारी बाढ़ ने हमारे लोकल व्यापार की बड़ी मजबूट चेन भी तोड़ के रख दी है तहस दहस कर दी है कारीगर अपनी अगली पीडी को अपना हुनर देने से बचने लगे हैं कुछ मुझते हैं कि बेटे इस कारोबार में ना आए आज हमें इस्थिती को बदलने के लिए मिलकर काम करना है हमें खेल और खिलोनों के ख्षेत्र में भी देश को आत्म निर्भर बनाना है वोकल फॉर लोकल होना है इसके लिए हमें आज की जरुतों को समझना होगा हमें दुनिया के बाजार को दुनिया की प्राफिक्ताओं को जानना होगा हमारे खिलोनों में बच्चों के लिए हमारे मुल्य सांसकार और सिख्षाएं भी होनी चाहिए और उनकी गुणवत्ता भी आंतर राष्ट्य मानकों के हिसाब से होनी चाहिए इस दिशा में देश ने कई अहम फैसले लिए हैं पिछले वर्ष से खिलोनों की क्वालिटी टेस्ट को अनिवार्य किया गया है इंपॉर्ट होने वाले खिलोनों की हर खेप में भी सेंपल टेस्टिंग की इजाज़त दी गई है पहले खिलोनों के बारे में सरकारे बात करने की भी ज़रूरत नहीं समझती थी इसे कोई गंभीर विशे नहीं समझा जाता था लेकिन अब देश ने खिलोना उद्योग को 24 प्रमुक शेत्रों में दर्ज किया है उसका दर्जा दे दिया है नेशनल टॉइ एक्शन प्लान भी तैयार किया गया है इसमें 15 मंत्रालयों और विभागों को सामिल किया गया है ताकि ये उद्योग competitive बने देश खिलोनों में आत्म निर्भर बने और भारत के खिलोने दुनिया में भी जाए इस पूरे अभियान में राज्यों को बराबर का भागीदार बनाकर टॉय क्लस्टर विक्षित करने का प्रयास किया जा रहा है इसके साथ ही देश टॉय टूरिजम की संभावनाओं को भी मजबूत कर रहा है भारतिये खेलों पराधारित खिलोनों को प्रमोट करने के लिए देश में टॉय का थोन 2021 का आयोजन भी किया गया था मुझे बताया गया है कि इस टॉय का थोन में बारा लाग से अधिक विवाओं ने शिक्षकों ने और विश्षक्यों ने रजिस्ट्रेशन कराया और साथ हजार से अधिक नएने आइडिया जाए ये दिखाता है कि दसकों की उपेक्षा और कठिनाईयों के बावजूद भारत की प्रतिभा भारत का हुनर आज भी और साधारन संभावनाओं से बड़ा हुआ है जिस तरह भारत ने अतीत में अपने उल्लाज से अपने उर्जा से मानवता के जीवन में रंग गोले थे वो उर्जा आज भी उतनी ही जीवन है आज टॉइ फैर के इस आउसर पर हम सब की जिम्मेदारी है कि हम इस उर्जा को आधुनिक अवतार दें इन संभावनाओं को साकार करें और हाँ याद रखे अगर आज मेड इन इंडिया की डिमान है तो आज हैंड मेड इन इंडिया की डिमान भी उतनी ही बढ़ रही है आज लोग खिलोनों को केवल एक प्रोड़क के रुप में ही नहीं बलकि उस खिलोने से जुड़े अनुभव से भी जुड़ना चाहते हैं इसलिए हैंड मेड इन इंडिया को भी प्रमोट करना है हमें ये भी याद रखना है कि जब हम कोई खिलोना बनाते हैं तो हम एक बान मन को घड़ते हैं बचपन के असीम उल्लास को घड़ते हैं उसमें सपने भरते हैं यही उल्लास हमारे कल का निर्मान करेगा मुझे खुशी है कि आज हमारा देश इस जिम्मेदारी को समझ रहा है हमारी ये प्रयास आत्म निर्भर भारत को वही स्फूर्ती देंगे जो स्फूर्ती बचपन में एक नई दुनिया रचती है इसी विश्वास के साथ आप सभी को एक बार फिर से अनेक अनेक शुब कामना आएं और अब दुनिया में हिंदुस्तान के खिलोनों का डंका बजाना यह हम सब का दाईत्व हैं हमें मिलकर का प्रयास करना है निरंतर प्रयास करना है नए नए रंग रूट के साथ प्रयास करना है नए नए सोच नए नए विज्ञान नए नए टेकनलोजी हमारे खिलोनों के साथ जोड़ते हुए करना है और मुझे विश्वास है कि यह हमारा टॉय फैर हमें उस देज़ा में ले जाने के लिए एक बहुत मजबूत कदम के रुप में सिद्ध होगा मैं फिर एक बार आप सबको अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद